सब्सक्राइब कीजिए Tech Guru Support चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर video की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Dosto ish video maine मैं आपको बताने वाला हूं कि WhatsApp पर document में video kaise bhejeं। तो अगर आप WhatsApp पर किसी को भी video भेजना चाहते हैं और आप चाहते हैं उस video की क्वालिटी भी ना गिरे, तो आप document में video को भेज सकते हैं, जिससे आपकी video की क्वालिटी भी नहीं गिरेगी। तो चलिए सीखते हैं कि WhatsApp पर document में video kaise भेजते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप अपने WhatsApp को ओपन कर लीजिए। WhatsApp को ओपन करने के बाद अब यहाँ पर आपको वो अकाउंट सेलेक्ट कर लेना है जिस पर आप video भेजना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं ये अकाउंट सेलेक्ट कर लेता हूँ, इसको मुझे video भेजना है। अब देखिए document में video भेजने के लिए क्या करना है, यहाँ पर आपको टाइप वाले ऑप्शन में यहाँ पर छोटा सा एक अटैचमेंट का बटन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके कई सारे ऑप्शन ओपन हो जाएंगे, कैमरा, document, गैलरी। तो अगर आप document में video को भेजना चाहते हैं तो यहाँ document वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और document में photo या video भेजने का एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि उससे आपके photo या video की क्वालिटी नहीं गिरती है। जितने एमबी का, जितनी क्वालिटी का आपका video होता है उतनी ही क्वालिटी में सामने वाले के पास जाता है। और अगर आप document में कोई photo video नहीं भेजते हैं तो उसकी क्वालिटी send करते ही गिर जाती है और जिसके पास पहुंचती है उसको एकदम कम क्वालिटी में वो photo या video मिलता है। तो अगर आप नहीं चाहते हैं क्वालिटी गिरे तो यहाँ document फॉर्म में video को भेजिए। तो यहाँ आपको document वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप document वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आपका गैलरी ओपन हो जाएगा। हो सकता है आपको यहाँ पर समझ में ना आए तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ब्राउज document, या फिर यहाँ पर आपको चूज़ फ्रॉम गैलरी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर आपका गैलरी ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से आप जिस भी video को send करना चाहते हैं document में उसको यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिए। Video सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देखिए आपको एम पी फोर फाइल दिखाएगा कि फ़ाइल का फॉर्मेट क्या है और यहाँ पर उसका साइज भी बता देगा। तो आप इस video को यहाँ से ऐसे send कर दीजिए। जैसे आप इसको send करेंगे तो अब देखिए ये एम पी फोर फॉर्मेट में ही गया है और यहाँ पर आप एम बी भी देख सकते हैं, इसका एम बी भी सेम ही है, ज़रा सा भी इसका एम बी नहीं गिरा है। अब ये video जिसके पास जाएगा वो जब इस video को डाउनलोड करेगा तो उसको भी सेम क्वालिटी में आपका video मिलेगा और उसकी क्वालिटी ज़रा सा भी गिरेगा नहीं। और अगर आप document में किसी को photo भेजना चाहते हैं तो फिर से यहाँ पर अटैच वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए, document में आ जाइए, चूज़ फ्रॉम गैलरी पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आप अपना photo सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी आप document में भेजना चाहते हैं उस पर क्लिक कीजिए और इसको यहाँ से आप send कर दीजिए। जैसे आप इसको send करेंगे तो आपका photo भी document फॉर्म में चला जाएगा और उसकी भी क्वालिटी नहीं गिरेगी। तो इस प्रकार से आप WhatsApp पर document में video भेज सकते हैं, photo भी भेज सकते हैं। अगर आपको video पसंद आई हो, video हेल्पफुल लगा हो तो video को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।